Hey guys, welcome back to my channel Happy Hours. तो कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं आपके लिए फिर से Happy Hours में बहुत ही tasty चटपटा और कुरकुरे नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसको आप इवनिंग या मॉर्निंग कभी भी बनाइए और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ एकदम tasty सुपर क्रिस्पी ये बॉल्स हम बना के तैयार करेंगे। घर पर अगर कोई मेहमान आ जाए या आपका चाय के साथ कुछ गरम-गरम ये सर्दियों के मौसम में खाने का जब भी मन करे, झटपट से इसे बनाइए और सबको खिलाइए, सबको ये बहुत पसंद आएँगे। तो चलिए फिर ये सुपर tasty क्रिस्पी स्नैक्स बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने एक बोल ले लिया है जिसमें हम ऐड करेंगे आधा कप चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आधा कप चावल को आप एक घंटे के लिए भिगो के पानी में से निकाल के उसको मिक्सिंग जार में ग्राइंड भी कर सकते हैं। इसमें थोड़ी सॉफ्टनेस बनाए रखने के लिए ऐड करेंगे बेसन। तो मैंने एक चौथाई कप बेसन यहाँ पे ऐड कर दिया है। मेज़रमेंट के लिए आप कोई भी कप या कटोरी घर में से रख सकते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे लगभग एक छोटी चम्मच जीरा। इसका टेस्ट इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। आप चाहें तो जीरे की जगह अजवाइन का यूज़ भी कर सकते हैं। आधा छोटी चम्मच मैं यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ। इसको आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम और ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा हम यहाँ पे हींग ऐड करेंगे ताकि इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा अच्छा आए। और साथ ही साथ इसमें जाएगा नमक। तो स्वाद अनुसार हम नमक ऐड करेंगे। मैंने आधा छोटी चम्मच नमक यहाँ पे ऐड किया है। सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद पहले हमको इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और मिक्स कर लेने के बाद मैंने यहाँ पे एक कप पानी ले लिया है, जो सारा का सारा पानी हम इसमें ऐड कर देंगे। विस्कर की मदद से अच्छे से इसको घोल लेंगे। और बस इस चीज़ का ख्याल रखिए कि इसमें कोई भी लम्स नहीं होने चाहिए। तो ये बैटर जो है मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं लगभग आधा कप पानी इसमें और ऐड कर रही हूँ। हमको इसका एक घोल बना के तैयार करना है। बहुत ज़्यादा थिक नहीं करना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। तो यहाँ पे आधा कप पानी ऐड करने के बाद आप देख सकते हैं किस तरह की कंसिस्टेंसी इसकी है। अब मैंने एक कढ़ाई ले ली है जिसमें मैंने एक बड़ा चम्मच तेल गरम किया है। तेल गरम हो जाने पर हम इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसको मैंने बारीक चॉप किया है। साथ ही साथ मैंने हाफ कैप्सिकम यानी कि शिमला मिर्च को भी बारीक चॉप करके इसमें ऐड कर दिया है। इन वेजिटेबल्स के साथ ही साथ मैं थोड़ा सा यहाँ पे गाजर भी ऐड कर रही हूँ। आप जो भी आपके फेवरेट वेजिटेबल्स हैं उनको इसमें ऐड कर सकते हैं। आप कॉर्न भी ऐड कर सकते हैं तो वो भी बहुत tasty लगता है। साथ ही साथ मटर को भी ऐड कर सकते हैं। ये तीनों सब्जियां ऐड करने के बाद इनको थोड़ा सा मैं मिक्स कर लूँगी और साथ ही साथ ना मैं यहाँ पे थोड़ी सी हरी मिर्च भी ऐड कर रही हूँ। अगर आपको तीखा नहीं पसंद है या फिर आप बच्चों के लिए इसको बना रहे हैं तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। हरी मिर्च के अलावा आप यहाँ पे चिली फ्लेक्स का यूज़ भी कर सकते हैं। अब हमको क्या करना है, इन सब्जियों को पकाना है लगभग दो मिनट के लिए। हमको इनको पूरी तरह से कुक नहीं करना है, बस उतना कुक करेंगे कि इनका कच्चापन ख़त्म हो जाए।
तो यहाँ पे मैंने इन सब्जियों को बहुत अच्छे से भून लिया है। अब यहाँ पे मैंने आधा छोटी चम्मच नमक और ऐड कर दिया है, क्योंकि मैंने नमक जो स्टार्टिंग में डाला था वो आधा छोटी चम्मच ही डाला था। इस पूरे बैटर में लगभग एक छोटी चम्मच नमक का यूज़ होगा। नमक को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद हमने जो ये घोल बना के रखा था चावल के आटे और बेसन का, इसको एक बार मिक्स करते हुए सारे बैटर को हम कढ़ाई में ऐड कर देंगे। और बस अब आपको इसको लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स करना है और इसको हम तब तक पकाने वाले हैं जब तक ये एक अच्छी डो की फॉर्म में नहीं आ जाता। अब धीरे धीरे आप देख सकते हैं बैटर जो है ये डो की फॉर्म में आना स्टार्ट हो गया है। बस इसको हमको लगातार चलाते रहना है। गैस की फ्लेम को आप हाई या मीडियम कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए लगभग दो ही मिनट में ये कितना अच्छे डो की फॉर्म में हो गया है। अब इस स्टेज पे मैं इसमें हरा धनिया ऐड कर रही हूँ। आप देख सकते हैं ये सारे डो ने जो है बिल्कुल पैन को छोड़ दिया है, बिल्कुल कढ़ाई पे चिपक नहीं रहा है। अब बस हरा धनिया ऐड करने के बाद एक बार इसको मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद हम इसे और नहीं पकाएँगे और इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। तो बिल्कुल जल्दी से हमारा ये डो है ठंडा हो गया है। हाथों में मैंने अच्छे से ऑयल लगा लिया ताकि ये हाथों पे चिपके नहीं। अब स्मॉल स्मॉल पोर्शन में इस डो को लेते जाएँगे और इस तरह से ये बॉल्स बना के तैयार करेंगे। तो जितना भी हमारे पास ये डो है उसका हम स्मॉल स्मॉल बॉल्स बनाएँगे। बॉल्स को आपको बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना है, बिल्कुल नींबू के साइज़ की बॉल्स हम बना के तैयार करेंगे। अब वापस से मैंने एक कढ़ाई में ऑयल ले लिया है जिसमें हमने ये सारी बॉल्स को ऐड करना है और यहाँ पे जो बॉल हमारी बनके तैयार है बस इनको हम एक एक करके इस ऑयल में ऐड कर देंगे। तो ऑयल को मैंने बहुत अच्छी हीट पे गर्म किया हुआ है। इन बॉल्स को फ्राई करने के लिए आपको चाहे तो इसको हाई या मीडियम फ्लेम पे इन्हें फ्राई कर सकते हैं। आपको लो फ्लेम पे फ्राई करने की इनको ज़रूरत नहीं है। डो जो है हमारा ऑलरेडी कुक है, हमको बस इन बॉल्स को क्रिस्पी बनाना है, जिसके लिए हम इस पर हाई फ्लेम पे ही फ्राई करने वाले हैं। तो पहले एक मिनट में आपको इस तरह से बस कढ़ाई को हिलाना है और इन बॉल्स को टर्न करना है।
इस तरह से
क्या होता है, बहुत अच्छे से बॉल्स जो है इक्वली रोल्स होती है और बहुत अच्छे से एक बढ़िया कोटिंग पहले इसके ऊपर हो जाती है। तो यहाँ पे ये हमें अच्छे से टर्न करते हुए इसको इस तरह से घुमा रही हूँ और अब हमको इसको तब तक के लिए फ्राई करना है जब तक एक अच्छा ब्राउन कलर इसमें नहीं आ जाता। तो ये देखिए, इन सभी बॉल्स को मैंने इस तरह से फ्राई कर लिया और कितना बढ़िया कलर इसमें आ गया है। आप देख सकते हैं कितनी इक्वली शेप में और बहुत ही सुंदर ये देखने में लग रही है और जितना ज़्यादा ये देखने में कलरफुल है उतना ही ज़्यादा ये खाने में tasty लगती है। तो आप भी ज़रूर से इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। सर्दियों के मौसम में चाय के साथ गरम-गरम ये बॉल्स आपको बहुत tasty लगेंगी। तो I hope आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। चैनल पे अगर आप मेरे नए हैं तो जल्दी से कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब और इन्जॉय करिए बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ को। तो आप इन बॉल्स को चटनी या फिर केचप के साथ इंजॉय कीजिए और पूरे घर को भी खिलाइए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम Happy Hours में नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.